नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम घूमने चलेंगे kanyakumari, जो कि फेमस है पूरी दुनिया में। बस आप kanyakumari के ओशन से सनराइज एंड सनसेट देख सकते हैं। इस चीज़ के लिए kanyakumari बहुत फेमस है। अगर आप प्लान कर रहे हैं kanyakumari जाने के लिए, आप कोई ट्रिप प्लान कर रहे हैं, तो ये वीडियो को आपको पूरा एंड तक देखना है। आप एंड तक पूरा वीडियो देखोगे तो आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप kanyakumari कैसे पहुंच सकते हैं। kanyakumari tamilnadu में आता है। अगर आप प्लान कर रहे हैं बाय ट्रेन जाने के लिए तो बाय ट्रेन आप अपने नियर बाय रेलवे स्टेशन से डायरेक्टली kanyakumari रेलवे स्टेशन आ सकते हैं। अगर आप प्लान कर रहे हैं बाय फ्लाइट जाने के लिए तो बाय फ्लाइट आपको तिरुवनंतपुरम एयरपोर्ट में जाना होगा। वहाँ से आपको 90 किलोमीटर दूर पड़ेगा kanyakumari. वहाँ से आपको बस या तो टैक्सी मिल जाएगी जो डायरेक्टली आपको kanyakumari छोड़ देगी। आगे अगर आप बाय रोड जाना चाहते हैं तो बाय रोड आपको बस का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप बस से भी डायरेक्टली बाय रोड जा सकते हैं। अब हम जानते हैं kanyakumari में आपको खाने पीने के लिए क्या-क्या सुविधा मिलेगी। kanyakumari में आपको जगह-जगह पर रेस्टोरेंट मिल जाएगा जहां पर आप वेज नॉन वेज दोनों मिल जाएगा। बट अगर आप kanyakumari जा रहे हैं तो वहाँ का साउथ इंडियन फूड खाना ना भूलिएगा। अब हम जानते हैं आप kanyakumari में कहाँ रुक सकते हैं। kanyakumari में आपको रुकने के लिए बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। वहाँ पर जो होटल का रूम का स्टार्टिंग प्राइस है वो है 700 टू 5000 के बीच में होता है। तो आप अपने कंफर्टेबल के हिसाब से वहाँ पर रूम ले, ले सकते हैं एंड रुक सकते हैं। अब हम जानते हैं kanyakumari में आपको कब जाना चाहिए। kanyakumari में जाने का जो सही समय है वो अक्टूबर टू मार्च के बीच में है। अगर आप ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो आप अक्टूबर टू मार्च के बीच में प्लान कीजिएगा, ये सही समय होता है kanyakumari जाने के लिए। आगे हम जानते हैं कि आप kanyakumari में कहाँ-कहाँ घूम सकते हैं। सबसे पहले हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है vivekanand rock memorial. vivekanand rock memorial यह kanyakumari का एक बहुत famous and popular tourist place है। यह rock memorial Vivekananda Swami ji के लिए बनाया गया था। यहाँ विजिट करने के लिए बहुत दूर दूर से टूरिस्ट आते हैं। यह 1917 में बनाया गया था। अगर आप कभी kanyakumari जाते हैं तो vivekanand rock memorial जाना ना भूलिएगा। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है सनसेट व्यू पॉइंट। सनसेट तो आपने बहुत सारे देखे होंगे, बट यहाँ का जो सनसेट होता है वो बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत अट्रैक्टिव होता है। तो एक बार तो आपको विजिट ज़रूर करना चाहिए सनसेट व्यू पॉइंट में।
आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं, पद्मनाभपुरम पैलेस। यह पैलेस बहुत पुराना पैलेस है। यह पैलेस बहुत ही सुंदर पैलेस है। यहाँ पर आपको एक बार विजिट भी करना चाहिए एंड पूरा पैलेस आपको एक बार एक्सप्लोर भी करना चाहिए। एंड यहाँ पर आप अपने फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है कन्याकुमारी बीच। कन्याकुमारी बीच जो कि बहुत ब्यूटीफुल और बहुत ऑसम है। बहुत सारे लोग दूर दूर से जाते हैं वहाँ पर एंजॉय करने के लिए, तो आप अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में वहाँ पर जाके एंजॉय कर सकते हैं। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है भगवती अमन टेम्पल। यह एक फेमस टेम्पल है कन्याकुमारी का, एक प्राचीन टेम्पल है और ये यह बहुत सुंदर भी है। तो अगर आप कभी कन्याकुमारी में विजिट करते हैं तो भगवती अमन टेम्पल पे विजिट करना ना भूलिएगा। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है वाटाकोटाई फोर्ट। वाटाकोटाई फोर्ट यह एक बहुत फेमस टूरिस्ट प्लेस है। यह फोर्ट बहुत ही बड़ा फोर्ट है। यहाँ पर बहुत दूर दूर से लोग आते हैं अपना प्री वेडिंग शूट करने के लिए। अगर आप कन्याकुमारी में विजिट करते हैं तो यहाँ पर जाना ना भूलिएगा। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है लेडी ऑफ रेजम चर्च। यह चर्च बहुत ही सुंदर और बहुत ही आकर्षित है। यह चर्च आपको इवनिंग में जाना चाहिए। इवनिंग में इसकी जो लाइटिंग है वो बहुत सुंदर होती है। तो अगर आप विजिट करते हैं तो आप इवनिंग में ट्राई कीजिएगा विजिट करने के लिए। आगे हम जिस जगह के बारे में बात करने वाले हैं वो है कन्याकुमारी त्रिपुती टेम्पल। यह एक कन्याकुमारी का बहुत फेमस टेम्पल है। यहाँ पर विजिट करने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते हैं एंड अपनी मन्नत मांगते हैं। तो अगर आप कभी विजिट करते हैं तो त्रिपुती टेम्पल ज़रूर विजिट कीजिएगा। तो गाइज आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइएगा। एंड अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं एंड बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइएगा, जिससे हमारा कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। एंड गाइस हमारे वीडियोस अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो आप वीडियोस को शेयर करिए आप अपने फ्रेंड्स के साथ में, फैमिली के साथ में, जो प्लान करने वाले हैं कहीं पर जाने के लिए तो आप उनके साथ में शेयर कर सकते हैं। तो बता सकते हैं आप मुझे कमेंट्स में कि आगे आपको कौन से कौन से वीडियोस देखने हैं, कौन से प्लेस के वीडियोस देखने हैं, वो आप मुझे प्लीज़ कमेंट्स में बताइए। हम ट्राई करेंगे उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुश रहिए, हैप्पी रहिए।